दिल में कुछ कर गुजरने की चाहत हो तो मनजिल खुद बाखुद मिल जाती है इस बात को साबित किया है चमबा जिले के दुर्गम चुराक शेतर के परवेज अली बटने परवेज अली इलाके के गरीब बच्चों को तकनीकी शिक्षा दिलाने में मसीहा साबित हुए है उन्होंने चुराक शेतर के खुशनगरी और बनी खेत में तकनीकी शिक्षन संस्थान खोले है जहां वे गरीब बच्चों को निश्वल्क तक्नीकी शिक्षा दिला रहे हैं पिछले आठ वर्षों में इन संस्थानों के माध्यम से वे दोसों से अधिक बच्चों को मुफ्त तक्नीकी शिक्षा दे चुके हैं तो में प्रती वर्ष जो है 20 से 25 जो चातर या चातराएं हैं कंप्यूटर ब्यवसाय में हमारा जो कटिंग टेलरिंग का जो ब्यवसाय होता है सर्वेर ब्यवसाय होता है तो इन ब्यवसायों में हम जो है मुफ्त में जो है वो प्रशिक्षन करवाते हैं संस्था जो है सारा खर्चा जो है वो संस्था उठाती है और जो हिमाजर प्रदेश सरकार की जो सकीम है कि उन छात्रों को जो है वो एक हजार पै जो है वो मासिक भत्ते के तोर पर भी दिया जाता है संसान के छात्रों के अनुसार तक्निकी शिक्षा हासिल करना उनके लिए किसी सपने से कम नहीं था लेकिन अब वो साकार हो चुका है मेरे पीता जो है काफी गरीब है जो कि मेरी ट्रैनिंग कराने में काफी असमर्थ थे और प्रिंसिपल सर जो कि इन्होंने हमें यहां पे बुलाया और कहा कि बेटा आप यहां पे आओ और आपको हम कोर्स करवाएंगे इन संस्थानों में कई पाठेकरम ऐसे हैं जिनकी मासिक फीस हजारों में होती है लेकिन परवेज अलीबट गरीब बच्चों की मदद के लिए सारा खर्च खुद ही उठा रहे हैं उनका कहना है कि इलाके में वे नर्सिंग कॉलेज खोलने के लिए प्रयास कर रहे हैं ताकि वहां भी इच्चों का गरीब बच्चों को मुफ्त शिक्षा दी जा सके ब्यूर रिपोर्ट डिडी न्यूज चमबा